नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। इस समय आप लोग देख रहे हैं कि हमारे देश में चल रहा है लोकसभा का चुनाव। ये अठारहवीं लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा में टोटल सीटें कितनी हैं? पाँच सौ तैंतालीस देखने को मिलेंगी। और लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। पहले वोट डालने की उम्र 21 साल हुआ करती थी। इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा घटाकर इसे 18 कर दिया गया था। और अगर आपको लोकसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी ना। 25 जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस मनाते हैं। 2011 में मनाया गया था, ये शुरू हुआ था। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। ठीक है। चीन के साथ सामान्य द्विपक्षीय संबंध शांति पर निर्भर है, हमारे जयशंकर साहब कह रहे हैं। पूर्वी लद्दाख में सैन्य गतिरोध के पांचवें वर्ष में प्रवेश करने पर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत चीन के साथ शेष मुद्दों के समाधान की उम्मीद करता है। उन्होंने कहा कि सामान्य द्विपक्षीय संबंधों की वापसी सीमा पर शांति पर निर्भर करती है। बाकी मुद्दे मुख्य रूप से गश्त करने के अधिकार और गश्त करने की क्षमता से जुड़े हुए हैं। अब आप देखिए, ये हमारा पड़ोसी, हमारा प्यारा भारत, ये पड़ोसी है चाइना। ये लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, हमारे पांच राज्यों की सीमा लगती है। मैकमोहन रेखा आप लोगों ने देखी होगी ना, सुनी होगी, तो उसी वो भारत और चीन के बीच सीमा रेखा तय करता है। बाकी चुनाव की देखिए, एक दूसरे पर आरोप खूब लगाए जा रहे हैं, ये आप सभी जानते हैं। एक गुलाम जम्मू कश्मीर में लग रहे हैं पाक से आजादी के नारे, हिंसक प्रदर्शन जारी। हिंसा में सौ से अधिक हुए लोग हुए हैं हिंसा में और घायल। पुलिस अधिकारी सहित दो लोगों की हो चुकी है मौत। आटा और बिजली की मांग कर रहे लोगों पर पाकिस्तानी सेना बरसा रही है गोलियां। ये आप देखिए, जो पाकिस्तान कब्जा किए हुए है ना, हमारा हमारा हिस्सा है, उसी के लोगों की बात हो रही है, वहीं वालों की। ठीक है। गिरफ्तारी के खिलाफ सोरेन की याचिका पर सुनवाई आज होगी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो हमारी सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। झारखंड के मुख्यमंत्री रहे हैं ना हेमंत सोरेन, उन्हीं की बात हो रही है। एक बार आप लोग झारखंड को देख लीजिए। ये है आप देखिए झारखंड, बिहार से अलग करके बनाया गया था झारखंड आपका। और इसकी सीमा अगर आप लोग देखना चाहें तो देखिए, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से लगती है। कब राज्य बना था? पंद्रह नवंबर सन 2000 में। इक्यासी सीटें हैं विधानसभा में, राज्यसभा में छह सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। उन्यासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सीपी राधा कृष्णन यहाँ के राज्यपाल हैं और चंपई सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री देखने को मिलेंगे आपको। जमान, जमीन घोटाले में आप देखते हैं कि ये भी जुड़े हुए हैं। बद्रीनाथ धाम के कपाट खोले, हजारों श्रद्धालु बने साक्षी। लेवल पर मत जाइए, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और हो सकते हैं। और ये डिब्बाबंद खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता को लेकर आईसीएमआर ने उपभोक्ताओं को चेताया, कहा खाद्य पदार्थों के लेबल पर किए गए दावों से उलट हो सकती है उसकी गुणवत्ता। आजकल गुणवत्ता पर भी बहुत सारे सवाल खड़े किए जा रहे हैं। फलों के डिब्बाबंद जूस में हो सकता है फल का केवल दस परसेंट तत्व। अब देख लीजिए, असली फल यानी फलों के जूस के दावे को लेकर N I N I N ने कहा है कि F S S A I के नियमों के अनुसार कोई भी खाद्य पदार्थ चाहे वह बहुत कम मात्रा में हो, उदाहरण के लिए केवल दस प्रतिशत या उससे कम फल तत्व वाले उत्पादों को भी यह लिखने की अनुमति दी जाती है कि वह फलों के गोंद या रस से बना है, लेकिन रियल फ्रूट होने का दावा करने वाले उत्पादों में चीनी और अन्य तत्व मिले हो सकते हैं, उसमें असली फल का केवल दस प्रतिशत तत्व हो सकता है। अब आप देखिए हर किसी की पैकेजिंग आने लगी है, वो जो असली रहता है वो असली रहता है, समझ रहे हैं आप। ये अड़तीस करोड़ की बरामदगी में झारखंड के मंत्री आलमगीर की को ईडी का समन, ये भी आप देखते हैं। अभी इनके प्रिय के नौकर के यहाँ आप देखते हैं मिला था। और झारखंड आप देखिए गरीब राज्य है कहने के लिए, लेकिन यहाँ के नेता और आप देखिए अधिकारी माला माल है। क्या है? माला माल है। ईडी की बात करें तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात हो रही, प्रवर्तन निदेशालय की, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिल जाएगा। कहाँ देखने को मिल जाएगा? नई दिल्ली में आपको देखने को मिल जाएगा। ईडी भी काफी चर्चा में बनी रहती है। एक मई उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी। एक खबरें आपकी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी हुई है और केंद्र शासित प्रदेश है ना दिल्ली एक। विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में सात सीटें देखने को मिलेंगी। अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो वही आप देखते हैं कि गारंटी दे रहे हैं अपनी दस गारंटी, चौबीस घंटे बिज-, घंटे और मुफ्त बिजली, शिक्षा की गारंटी, स्वास्थ्य, राष्ट्र सर्वोपरि। और ये आप देखिए देश के जवान अग्निपथ योजना बंद करने की बात करें, देश के किसानों के लिए स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें मद्देनजर एमएसपी के सभी फसलों पर मिलेगी, दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, व्यापारी, इनकी गारंटी है। अभी मैं कह रहा हूं कि नेता है, नेता अपने काम कर रहे हैं, हर पार्टी के नेता अपने लगे हुए हैं। ट्रेन में एलपीजी सिलेंडर के इस्तेमाल पर निजी एजेंसी पर कार्रवाई उचित, हाईकोर्ट कह रहा है। डिजिटल माध्यम से पढ़ाई करेंगे एसओएल के विद्यार्थी, यानी कि ऑफ ओपन लर्निंग की बात हो रही है। सत्रह से अधिक पाठ्यक्रम एसओएल में किए जा रहे हैं संचालित। हर चैप्टर के बाद आयोजित होगा क्विज, इसे पूरा करते ही होगा जनरल असेसमेंट टेस्ट। चलिए अच्छी बात है। सब आप देखिए सांसद निधि पर आप देखिए बारह करोड़ सांसद निधि मिली पांच वर्षों में, किसी कार पर कितनी राशि। चलिए आप सब देखते रहिए। 926 था लैंगिक अनुपात देश में 2019 के लोकसभा चुनाव में। 2014 में यह अनुपात 908 था और पांच वर्ष के अंतराल में इस अनुपात में 18 अंक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। सब राजनीति की बातें हो रही है अभी इस समय तो आप देख रहे हैं जातीय समीकरण, धार्मिक समीकरण, दुनिया भर का। क्या एक खबरों की बात का क्या की जाए, आप खुद बताइए, आप खुद सोचिए। क्या एक खबरी बात की जाए कि सोनिया ने सांसद निधि का सत्तर प्रतिशत से अधिक अल्पसंख्यकों पर खर्च किया, ये हमारे होम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आजकल जो नेता बयान देते हैं वो आप लोगों के लिए ना तो जरूरी है आपके एग्जाम के लिए, बस आप लोग याद रखा करिए कि जब रिजल्ट आया करे, कौन चुनाव करवाता है, कहाँ चुनाव हो रहा है, किस तरह का चुनाव हो रहा है, बस इतनी आप लोगों को याद रखना है। देश की राजनीति गर्क में जा रही है और जितनी बची वो भी चली जाएगी, ये भी देखते रहिए आप लोग। जब एक मुझे खबर पढ़ने को मिली कि वो इसलिए चुनाव का टिकट दिया गया उस बलात्कारी को, उस एक तरह से आप देखिए दुष्कर्मी को, क्योंकि वो चुनाव जीतने की चाहत रखता था। और कहते हैं कि उसमें आप देखिए हमारे प्रधानमंत्री साहब को भी मालूम था कि इस एक गलत इंसान है, फिर भी आप देखते हैं कि कहते हैं एच डी देवगौड़ा साहब ने कहा कि प्रज्वल जो रमन्ना है ना वो चुनाव जीत जाएगा, सीट जीत जाएगा, तो उसे टिकट दीजिए। यानी कि मुझे लगता है कि अगर कोई आतंकवादी आएगा पाकिस्तान से, वो भी चुनाव जीतने की हैसियत रखता होगा, तो उसे भी राजनीतिक पार्टियां टिकट दे देंगी। तो इसलिए नेताओं से ज़्यादा उम्मीदें मत रखा करिएगा, ठीक है। बड़कोट से जानकी चट्टी के बीच 24 घंटे में जाम में फंसे रहे हजारों श्रद्धालु। इस सचिवों के दस समूह बना रहे नई सरकार के सौ दिन का एजेंडा। अच्छी बात है। सभी सीएपीएफ अपनाए सीमा की बाढ़ पर मधुमक्खी के छत्ते का मॉडल। गृह सचिव अजय भल्ला की अध्यक्षता में हुई बैठक में दिए निर्देश। बंगाल के नादिया में एक बीएसएफ यूनिट ने लागू किया यह मॉडल। क्या पहल है? नादिया की बीएसएफ की यूनिट ने पिछले वर्ष नवंबर में यह पहल की थी और अब तक बाढ़ पर लगभग 200 मधुमक्खी के छत्ते स्थापित किए गए हैं। इन्हें लगाने का उद्देश्य पशु स्वर्ण एवं नशीले पदार्थ को तस्करी और बाढ़ को काटने की घटनाएं रोकना है। और इस बटालियन में के commanding officer commandant Sujit Kumar ने पूर्व में बताया था कि बाढ़ पर मधुमक्खियों के छत्ते पहल का उद्देश्य स्थानीय लोगों को बिक्री के लिए शहद उत्पादन में लगाना, मधुमक्खियों के लिए फूल व फल देने वाले पौधों, पौधे लगाना, जल भंडारण के लिए इस क्षेत्र में बनाई जा रही खाइयों के जरिए मछली पालन शामिल है। एक सीएपीएफ अधिकारी ने बताया कि उक्त मॉडल लॉन्च होने के बाद से नादिया के सीमावर्ती इलाके में बीएसएफ कर्मियों, आयुष मंत्रालय और सैकड़ों स्थानीय लोगों की भागीदारी से एक लाख से अधिक पौधे लगाए गए। उल्लेखनीय है कि बांग्लादेश से लगते सीमावर्ती क्षेत्र में तस्करी की एक बड़ी समस्या है और कई बार आप देखिए तस्करी से सुरक्षा बलों की मुठभेड़ भी हुई है। अच्छी पहल है, आप देखिए कई क्षेत्रों को फायदा मिल रहा है, रोजगार लोगों को मिल रहा है शहद बेच के आप देखेंगे पेड़ पर्यावरण को भी फायदा हो रहा है और हमारी सुरक्षा भी हो रही है। ये आप देखते हैं कि हरियाणा में फ्लोर टेस्ट के लिए विशेष सत्र बुलाने की तैयारी में भाजपा, क्योंकि इन्हें जो सहयोगियों का वो मिला हुआ था ना सहयोग निर्दलीय विधायकों का, उन्होंने छीन लिया है, वो वापस ले लिया है, इसीलिए आप देखते हैं कि यहाँ चर्चा में बना हुआ है। एक बार आप देख लीजिए, ये हरियाणा है, चंडीगढ़ इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसे राज्य बनाया गया था। बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर हैं और नवाब सिंह नायाब सिंह सैनी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में नब्बे सीटें हैं, राज्यसभा में पाँच सीटें हैं, लोकसभा में दस सीटें हैं। चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका हरियाणा। धीरे धीरे उड़ानें बहाल कर रही एयर इंडिया एक्सप्रेस। छुट्टी लेने वाले सभी केबिन क्रू सदस्य ड्यूटी पर लौटे, लेकिन रविवार को रद्द करनी पड़ी बीस और उड़ानें। कल तक परिचालन सामान्य होने की संभावना जताई जा रही है। ये संस्कार शिक्षा संघ बेहतर भविष्य की नींव गढ़ रहे हैं। आप देखिए बीएचयू के पूर्व छात्र लखनऊ स्थित महामना शिक्षण संस्थान में आर्थिक रूप से कमजोर मेधावियों के स्वप्न हो रहे हैं पूरे, उच्च शिक्षा की फीस भी देता है संस्थान। बहुत अच्छी पहल है। अब आप देखिए जिस तरह से वोटिंग परसेंट हो रहा है, वोट पड़ रहे हैं, तो इस पर बहुत सारे सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि मौलिक अधिकार बना देना चाहिए मतदान को। और आप देखते हैं कि कुछ आप देखते हैं कि अगर कोई वोट डालने नहीं जाता है तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, अनिवार्य मतदान कर देना चाहिए। तो मतदान बने मौलिक अधिकार। चुनाव आयोग के एक अनु, अनुमान के अनुसार पिछले लोकसभा चुनाव में तीस करोड़ ऐसे लोग मतदान नहीं कर सके जो रोजी रोटी के लिए अपने लोकसभा क्षेत्र से बाहर थे। भारत में कम मतदान के पीछे इसे भी एक बड़ी वजह माना जा रहा है। भारत में प्रवासियों की संख्या अमेरिका की कुल आबादी से भी अधिक है। ज्यादातर प्रवासी असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं, उनकी आय भी बहुत कम होती है। और इसके लिए आप देखते हैं कि लोकसभा क्षेत्र पहुंचकर मतदान करना चुनौतीपूर्ण होता है। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ पचास के सेक्शन उन्नीस के तहत मतदाता दिवस मतदाता जिस क्षेत्र के का निवासी है वहां उन उसका नामांकन जरूरी है।
अब आप देखेंगे कि रोजगार के लिए पलायन करने पर प्रवासी को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराना होता है और अपने मूल निवास स्थान की सूची से नाम हटवाना होता है। यह एक मुश्किल काम है। और विशेषज्ञों का सुझाव है कि चुनाव आयोग ऐसा रास्ता निकाले जिससे प्रवासी जहां रहे वहीं मतदान कर सके। ऐसे में यह पड़ताल का मुद्दा है, क्या मतदान को मौलिक अधिकार बनाना चाहिए, और इससे सरकार के लिए यह जरूरी होगा कि वह हर व्यक्ति का मतदान सुनिश्चित कराने के लिए कदम उठाए। एक और बात होती है कि ऑनलाइन मतदान डालने की बात भी होती है, वोट देने की, कि मान लीजिए मैं दूसरे शहर में हूँ तो यहाँ से आसानी से मैं ऑनलाइन अपना वोट डाल पाऊंगा। प्रवा प्रवासियों के लिए हो रिमोट वोटिंग की व्यवस्था, ये क्या कहा जा रहा है इसे भी देख लीजिए। और इसी तरह के आप देखते हैं कि जब वोटिंग परसेंट कम होने के कारण आपसे पूछे जाएंगे ना और आपसे सुझाव मांगे जाएंगे तो आप इन्हीं को सुझाव दे सकते हैं, ठीक है। जो आप लोग कहते रहते हैं ना कि इनका हम आंसर राइटिंग में कैसे उपयोग करें, निबंध लिख रहे हैं वहां कैसे उपयोग करें, तो यही सुझाव, जो कमियां हैं, जो कारण है ना वोट डालने के, वो कारण आपको बताना है, और जो उसे बड़ा वोट परसेंट बढ़ाने के क्या समाधान हो सकते हैं उनके बारे में बता देंगे बस। तो लोकसभा चुनाव में गिरते मतदान प्रतिशत से चुनाव आयोग, मीडिया, सरकार और जनता चिंतित है। लोकतंत्र में लोगों की दिलचस्पी घट तो रही नहीं रही है और राजनीतिक दल इसलिए चिंतित हैं कि घटना घटता मतदान कहीं उनको नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा रहा है। लोकतांत्रिक देशों में घटता मतदान वैश्विक समस्या है। सोवियत संघ के अवसान और अभी की लोकतांत्रिक व्यवस्था के अभ्युदय से विश्व में लोकतंत्रों और आप देखते हैं कि यूएस मताधिकार प्राप्त मतदाताओं की संख्या काफी बड़ी है। और International Institute for Democracy and Electoral Electoral Assistant Assistance के अनुसार ब्रुनेई, सऊदी अरब और इरिट्रिया, वेटिकन सिटी और चीन को सभी चीन को छोड़ सभी देशों में राष्ट्रीय संसद के प्रत्यक्ष चुनाव होते हैं। और विश्व के विभिन्न लोकतंत्रों में 1980 के दशक तक छिहत्तर से अठहत्तर प्रतिशत औसत मतदान होता था, जो 1990 के दशक में 70 प्रतिशत और 2011 के बाद छियासठ प्रतिशत पहुंच गया है। वर्ष 2000 आप देखते हैं कि 22 में अमेरिका में राष्ट्रपति, संसदीय, प्रांतीय और स्थानीय चुनाव में केवल छियासठ प्रतिशत मतदा प्रतिशत मतदाताओं ने वोट दिया है। ब्रिटेन के 2019 के संसदीय चुनाव में सड़सठ प्रतिशत मतदान हुआ था। और यदि भारत में मतदान इसके आसपास है तो क्या इसे इसे एक समस्या माना जा माना जा रहा है। और विभिन्न देशों में आप देखिए कम मतदान के विभिन्न भिन्न कारण होते हैं। और भारत में एक कारण मतदाता सूची में ऐसे नामों की भरमार होना है जो मृत, डुप्लीकेट या फिर स्थानांतरित मतदाता हैं। और लोकसभा चुनाव 2024 में निर्वाचन आयोग ने केवल हैदराबाद जिले की पंद्रह विधानसभा मतदाता सूचियों से पाँच दशमलव चार लाख ऐसे बोगस मतदाताओं के नाम हटाए हैं। इसके अलावा अब आप देखते हैं कि चुनाव आयोग मानता है कि घर से दूर असंगठित क्षेत्रों में मजदूरी करने वाले 30 से 40 करोड़ प्रवासी श्रमिकों का मतदान न कर पाना भी कम मतदान का कारण है। और तो क्या कोई तरीका है जिससे आप देखते हैं कि प्रवासी श्रमिक जहां हैं वहीं से अपने निर्वाचन क्षेत्र में मतदान कर सकें? मतदान बढ़ाने हेतु एक सुझाव यह दिया जाता है कि मतदान को मौलिक अधिकार बना दिया जाए। भारत में मतदान विधिक अधिकार है, ये याद रखिएगा, ये पॉइंट नोट कर लीजिए, क्वेश्चंस पूछा जा सकता है आपसे। मौलिक अधिकार बनाने की बात हो रही है लेकिन विधिक अधिकार है जो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन से निर्देशित है। संविधान नागरिकों को केवल वयस्क मताधिकार देता है, लेकिन वयस्कता की आयु संसद निर्धारित करती है, जो पहले इक्कीस वर्ष हुआ करती थी उसे घटाकर अठारह साल कर दिया गया इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा। और संविधान किसी नागरिक को मतदाता के रूप में केवल पंजीकृत होने के बावजूद मतदाता मतदाता सूची में नाम ना होने, पहचान पत्र ना दिखा पाने या फिर जेल में बंद होने पर मतदान मताधिकार का प्रयोग नहीं कर सकता है। और संविधान के अनुच्छेद बत्तीस मौलिक अधिकारों के हनन पर सीधे सर्वोच्च न्यायालय जाने का अधिकार देता है, लेकिन यदि मताधिकार हनन पर सभी लोग सर्वोच्च न्यायालय में जाने लगे तो आप देखेंगे कि संपूर्ण निर्वाचन प्रणाली ध्वस्त हो जाएगी। और द्वितीय कुछ आप देखते हैं कि विद्वान मतदान को अनिवार्य बनाने की वकालत भी करते हैं, लेकिन वे इसके व्यवहारिक पहलू की अनदेखी करते हैं। अपने आप देखते हैं कि अपने अधिकारों का प्रयोग करना या न करना दोनों ही स्वतंत्रता की परिधि में आता है। मतदान को बाध्यकारी बनाना क्या स्वतंत्रता के विरुद्ध नहीं है? संसद ने बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर से संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़ा था, लेकिन आज पचास वर्षों के बाद भी ये वह लागू क्या वह लागू हो सका? जिन देशों में अनिवार्य मतदान है वे बहुत छोटे हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया जिसकी कुल जनसंख्या आप देखिए दो दशमलव छह करोड़ है, यहाँ अनिवार्य है देखिए मतदान देना, मत जो केवल असम की जनसंख्या की जितनी है। और किसी बड़े लोकतंत्र में अनिवार्य मतदान नहीं होता। अनिवार्य मतदान वाले देशों में अन्य देशों की तुलना में केवल सात से आठ प्रतिशत मतदान बढ़ जाता है और मतदान न करने वालों पर कोई कठोर का दंडात्मक कार्रवाई भी नहीं होती है। और यदि आप देखें भारत में इसे लागू किया जाए तो मतदान ना करने वाले वालों पर क्या अर्थदंड लगेगा और का कारावास होगा या उनके सरकारी सेवाओं और लाभों से वंचित किया जाएगा, और क्या ऐसा करना संभव और उचित होगा? हमें मतदान बढ़ाने के उचित अन्य तरीके सोचने होंगे। अमेरिका में मतदान तिथि से पहले भी मतदान किया जा सकता है। मिनीसोटा राज्य में छियालीस दिन और न्यूयॉर्क राज्य में दस दिन पूर्व मतदान किया जा सकता है। हम भी हम भी व्यवस्था पर कर सकते हैं कि प्रत्याशी द्वारा नाम वापस लेने की अंतिम तिथि के बाद कोई मतदाता पूर्व मतदान कर सके, जिसके मतदान के दिन अनुपस्थित रहने के बावजूद उसका वोट व्यर्थ न हो।
दूसरी रिमोट वोटिंग की व्यवस्था हो सकती है, जिसमें चुनाव आयोग प्रत्येक जिला मुख्यालय या बड़े शहर में एक मतदान केंद्र बना सकता है, जहां किसी भी राज्य का मतदान मतदाता अपने निर्वाचन क्षेत्र की मतदान तिथि को अपना मतदान कर सके। और इससे प्रवासियों की निर्वाचन क्षेत्र से दूरी रहने की समस्या का समाधान होगा और मतदान की गोपनीयता भी बनी रहेगी, मतदान प्रतिशत भी बढ़ेगा इससे। अच्छी बात है। आप लोगों, आप लोग क्या सोचते हैं इस पर? अपनी राय जरूर दिया करिएगा आप लोग, आपकी राय मायने भी रखती है। बदलते भारत के साथ नियमों में बदलाव भी जरूरी है। ये क्या कहा जा रहा है? ये आप देखिए, वर्तमान में जारी लोकसभा चुनाव में करोड़ों प्रवासी श्रमिक शायद वोट न डाल पाए हों। इसके बारे में कोई विश्वसनीय आंकड़े अभी उपलब्ध नहीं है, लेकिन कई अनुमान में कहा गया कि 30 करोड़ से 45 करोड़ लोग काम की तलाश में ग्रामीण इलाकों से शहरी इलाकों में हो गए हैं। और अब देखिए, यह संख्या संख्या अमेरिका और सभी यूरोपीय देशों की मतदान करने के लिए पात्र आबादी से अधिक है। और इनमें आप देखते हैं कि इनमें से ज़्यादातर वयस्क और पुरुष हैं। प्रवासी श्रमिक इसलिए वोट नहीं डाल पाए क्योंकि उनके लिए वापस अपने गांव जाकर वोट देने की लागत बहुत अधिक अधिक है। प्रवासी श्रमिक अपने गांव में ही मतदाता के तौर पर पंजीकृत हैं। इसका मतलब है दूसरे देशों की मतदान के लिए पात्र आबादी से कहीं अधिक लोग भारत में आप देखते हैं कि वोट नहीं डालते हैं। उदाहरण के लिए आप देखिए, असम, उड़ीसा, बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना और कर्नाटक के ग्रामीण इलाकों के श्रमिकों की बेंगलोर की आबादी में हिस्सेदारी चालीस प्रतिशत से अधिक है। ये ज़्यादातर झुग्गी बस्तियों में रहते हैं। इसी तरह से दूसरे मेट्रो शहर जैसे नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और दक्षिण दक्षिण में गैर मेट्रो शहर में बड़ी संख्या में प्रवासी श्रमिक काम करते हैं। प्रवासी श्रमिकों के अलावा कॉलेज में पढ़ने वाले छात्रों की बड़ी संख्या है और जो पढ़ाई के लिए अपना घर छोड़कर दूसरे शहरों या फिर दूसरे राज्यों में जाते हैं। इसके अलावा पेशेवर भी श्रमिक भी हैं, पेशेवर पेशेवर भी प्रवासी भी हैं। सिद्धांत सैद्धांतिक तौर पर यह सच है कि अगर आपके पास एड्रेस प्रूफ है तो आप नई जगह पर मतदाता के तौर पर अपना नाम पंजीकृत करा सकते हैं, लेकिन प्रक्रिया के तौर पर यह काम इतना आसान नहीं है। ज़्यादातर लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं। चुनाव आयोग ने भी इस समस्या को स्वीकार किया है और कहा कि प्रवासियों की बड़ी संख्या भी कम मतदान की एक वजह हो सकती है। अब प्रवासी टैग का इस्तेमाल आसानी से करते हैं और आसान अपनी दैनिक ज़रूरतों की चीज़ें जैसे खाने और चाय के लिए मोबाइल ऐप्स के ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। वे अपने मोबाइल का इस्तेमाल करते हुए पैसे भी भेजते हैं। ऐसे में सवाल सवाल करते हैं कि वे जहां रहते हैं वहां से अपना वोट क्यों नहीं डाल सकते हैं, उनको इसके लिए घर जाने की ज़रूरत क्यों होनी चाहिए। इसके अलावा सिर्फ मतदान में मतदान के लिए समय और संसाधन खर्च करके अपने गृह क्षेत्र जाना उनके लिए चुनौतीपूर्ण होता है एक तरह से।
वहीं दूसरी तरफ आप देखें, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि मतदाता मतदाता के तौर पर पंजीकृत पंजीकरण कराने कराए बिना आप चुनाव नहीं लड़ नहीं लड़ चुनाव नहीं पढ़ सकते हैं। और वहीं अगर आप जेल में हैं तो चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन वोट नहीं दे सकते हैं। यहाँ तक कि हत्या जैसे गंभीर आरोपों का सामना कर रहा व्यक्ति भी चुनाव लड़ सकता है। दोषी करार दिए जाने के बाद ही वह चुनाव नहीं लड़ सकता है। और आप देखते हैं कि यह सवाल उठता है कि क्या हम चुनाव लड़ने के अधिकार को वोट देने के अधिकार से अधिक महत्व देते दे रहे हैं, ऐसा लग तो रहा है। और रिमोट वोटिंग पर बात करने से पहले देख, देखते हैं कि मतदाता के अधिकार के बारे में संविधान क्या कहता है। या आप देखिए 2003 में सुप्रीम कोर्ट ने मतदान को संवैधानिक अधिकार घोषित किया था। तकनीकी तौर पर यह वैधानिक अधिकार है और संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों का हिस्सा नहीं है। ऐसे में हमारे देश में विचित्र स्थिति है जहां बड़ी संख्या में लोग अपने संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, हालांकि उनको किसी मौलिक अधिकार से वंचित नहीं किया जा रहा है। बहुत से देशों में मतदान न सिर्फ एक अधिकार है बल्कि यह एक अनिवार्य कर्तव्य भी है। यूरोप संघ में अनुच्छेद उनतालीस के तहत मतदान का को मौलिक अधिकार बनाया गया है और ज़्यादातर आप देखिए देशों में भारत की तरह ही यह संवैधानिक अधिकार है। एक तरह से भारत को मतदान मौलिक अधिकार बनाने के लिए आप देखेंगे कि संविधान में संशोधन करना होगा। हालांकि संशोधन के बिना भी सुप्रीम कोर्ट मौलिक अधिकार में वोट देने के अधिकार को भी शामिल कर सकता है। उदाहरण के लिए अनुच्छेद पंद्रह में कहा गया है कि जन्म की जगह के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता है, उसे सार्वजनिक संसाधनों के उपयोग के लिए माना मना नहीं किया जा सकता है। कोर्ट यह कह सकता है कि अगर कोई व्यक्ति आजीविका के लिए पलायन के लिए मजबूर होता है तो वह वोट देने के लिए अधिकार को छोड़ रहा है। और सुप्रीम कोर्ट ने एडीआर की याचिका पर कह चुका है कि वोट देने के संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल मौलिक अधिकार उन्नीस पर आधारित है। और आप देखिए इसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तौर पर जाना जाता है। इसका मतलब है कि मतदाता वोट देते हुए अपने मौलिक अधिकारों का इस्तेमाल करता है। कोर्ट आगे यह फैसला कर सकता है कि क्या पलायन की वजह से मौलिक अधिकार के इस्तेमाल में बाधा डाली जा सकती है। और आप्रवासी, आप देखें कि भारतीय दूसरे देशों से मतदाता के तौर पर मतदाता के तौर पर आप देखते हैं कि दर्ज कर सकता है, के तौर पर अपना नाम दर्ज कर सकता है। प्रवासी श्रमिकों को भी ऐसा करने की अनुमति देनी चाहिए। वर्तमान में अगर वे उत्तर भारत से दक्षिण भारत जाते हैं या दक्षिण भारत से उत्तर भारत आते हैं तो उनको नई भाषा से जुड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और इसे सरल बनाए जाने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं कि रिमोट वोटिंग के तकनीकी सवाल की, तो पोस्टल बैलेट की अनुमति विशेष क्लास के लिए है। और आप देखिए इसके अलावा चुनाव आयोग ने electronic electronically transmitted postal ballot system तैयार किया है और मौजूदा पोस्टल बैलेट सिस्टम के साथ जोड़ा है। पोस्टल बैलेट को इलेक्ट्रॉनिक साधनों के जरिए मतदाताओं तक पहुंचाया जाएगा। यह मतदाता यह मतदाताओं को इलेक्ट्रॉनिक साधनों से मिले पोस्टल बैलेट पर उस जगह से वोट करने में सक्षम बनाएगा जो उनके मतदान क्षेत्र से बाहर हैं। और मतदाता आप देखते हैं कि वोट देने के बजाय पोस्टल बैलेट को पोस्ट के जरिए वापस भेज सकते हैं। इसका मतलब है कि इस प्रावधान को प्रवासी के लिए लागू किया जा सकता है। और हमें इस बात को स्वीकार करना होगा कि भारत उस समय से आज बहुत बदल गया है जब लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन बनाया गया था। बढ़ते पलायन और डिजिटल क्रांति ने भारत को बदल दिया है। हालांकि वोट देने का अधिकार संवैधानिक अधिकार बना हुआ है। हमें इस बदलाव को समझते हुए लोगों को वह सुविधाएं देनी होगी जिससे वे वोट देने के अधिकार का इस्तेमाल आसानी से कर सकें। इसके प्रवासियों की एक बड़ी आबादी की चुनाव में भागीदारी सुनिश्चित की जा सकेगी। वहीं राजनीतिक दल भी प्रवासियों की समस्या पर गौर करते हुए समाधान के लिए काम करेंगे। अब आप देखिए, जिस दिन वोट प्रति वोट पड़ना है उस दिन हो सकता है कि आप कहीं चले गए हों, तब भी तो समस्या हो जाती है। तो उसमें कहा जाता है कि ऑनलाइन वोटिंग के लिए बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि होना चाहिए। वोट के लिए रजिस्टर्ड नहीं इक्यानवे परसेंट शहरी प्रवासी, तो इक्यानवे प्रतिशत शहरी प्रवासी जहां रहते हैं वहां वोट देने के लिए पंजीकृत नहीं है। हालांकि पचहत्तर प्रतिशत प्रवासी वोट देना चाहते हैं। दिल्ली, मुंबई, पुणे, बेंगलोर, हैदराबाद में किए गए अध्ययन में यह बात कही गई है कि अध्ययन ग्यारह सौ शहरी प्रवासियों पर किया गया है। ये मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने की प्रक्रिया कठिन है, ये भी कहा जा रहा है। ये अध्ययन आप देखेंगे ग्यारह सौ शहरी प्रवासियों पर किया गया है। मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने की प्रक्रिया कठिन है। तो अध्ययन करने वाले रेंटल हाउसिंग पोर्टल नेस्टावी के मुताबिक सर्वेक्षण में शामिल किए गए ज्यादातर लोग 20 से 30 वर्ष की उम्र की नौकरी करने वाले पेशेवर हैं। नेस्टावी के को फाउंडर और सीईओ अमरिंदर साहू ने कहा कि ज्यादातर शहरी प्रवासियों में ने अपना नाम मतदाता सूची में दर्ज कराने का प्रयास किया है और लेकिन प्रक्रिया काफी कठिन है और विशेष रूप से अगर आप किसी दूसरे राज्य से आए हैं तो कर्नाटक में भाषा एक बड़ी बाधा है। और तिहत्तर परसेंट प्रवासी नहीं जानते हैं मतदाता के तौर पर कैसे कराएं पंजीकरण। साठ प्रतिशत प्रवासी मानते हैं दूसरे शहरों में रहते हैं तो नहीं दे सकते हैं वोट। चालीस परसेंट मानते हैं कि मतदाता पहचान पत्र होने से कहीं भी दे सकते हैं वोट। सड़सठ दशमलव चार परसेंट मतदान हुआ था दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में। मतदान के लिए नाम पंजीकृत कराने की प्रक्रिया के बारे में जानकारी का अभाव, तो ज्यादातर शहरी प्रवासी तिहत्तर प्रतिशत यह नहीं जानते हैं कि जिस शहर में वह रह रहे हैं वहां अपना नाम पंजीकरण मतदाता के तौर पर एक तरह से आप देखिए कैसे पंजीकृत कराएं। तो जागरूकता भी जरूरी है। देखिए और आप देखिए सत्ताईस, ये सब आप लोग देखा करिएगा। चौंकाने वाली बात यह है कि साठ प्रतिशत प्रवासी मानते हैं अगर वे नए शहर जाते हैं तो वोट नहीं कर सकते हैं। सिर्फ आप देखते हैं कि चालीस प्रतिशत प्रवासी जानते हैं कि वे जहाँ रह रहे हैं वहाँ की मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करा सकते हैं। और बहुत से लोग जानते हैं, मानते हैं कि मतदाता पहचान पत्र होने से भी कहीं भी वोट डाल सकते हैं। अपना नाम दूसरे शहर में वोट देने के लिए कैसे पंजीकृत कराएं, इस बारे में जानकारी का अभाव है। निवास का प्रमाणित करने के लिए जरूरी दस्तावेज ना होना और राजनीति में दिलचस्पी ना होना जैसी कुछ आप देखते हैं प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से प्रवासी वोट नहीं करते हैं। बेंगलोर में प्रवासी अपना मतदाता पहचान पत्र हासिल करने में दिल्ली, मुंबई और पुणे की तुलना में ज़्यादा सजग हैं। और बेंगलोर में आप देखते हैं कि सर्वेक्षण में जवाब देने वालों में से करीब तैंतालीस तिरपन प्रतिशत के पास वैध मतदाता पहचान पत्र था, जबकि मुंबई, पुणे और दिल्ली में क्रमशः बावन प्रतिशत और सैंतालीस प्रतिशत लोगों के पास वैध मतदाता पहचान था। लेकिन आप देखिए बेंगलोर में सिर्फ बीस प्रतिशत प्रवासी मतदाताओं के मतदाता के तौर पर नाम दर्ज कराने की प्रक्रिया से परिचित थे। वहीं मुंबई, पुणे और दिल्ली में ऐसे प्रवासियों की संख्या क्रमशः सत्ताईस प्रतिशत और उनतीस प्रतिशत थी। दिल्ली में सर्वेक्षण में जवाब देने वालों में से करीब सड़सठ प्रतिशत लोग मानते हैं कि जिस शहर में वे काम कर रहे हैं वहां वोट नहीं दे सकते हैं। और देखिए एक बात याद रखिए, ये सब आंकड़े अगर आप लोग आंसर राइटिंग में और निबंध में देंगे ना, बताएंगे ना, तो काफी आपका प्रभावकारी निबंध होगा। मतदान को लेकर सकारात्मक रवैया, अच्छी बात है कि ज्यादातर लोगों ने मतदान करने को लेकर सकारात्मक रवैया दिखाया। बेंगलोर में सर्वेक्षण में जवाब देने वाले सतहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा कि वे वोट देना चाहते हैं और इसके लिए काम करेंगे। वहीं दिल्ली में ऐसे लोगों की संख्या उनहत्तर प्रतिशत और मुंबई में, पुणे में सत्तर प्रतिशत। सर्वेक्षण में जवाब देने वालों में लगभग चौंतीस प्रतिशत की उम्र अठारह से पच्चीस और चवालीस प्रतिशत की उम्र पच्चीस से आप देखते हैं तीस, चौदह प्रतिशत की उम्र तीस से पैंतीस। जवाब देने वालों में आप देखिए अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत पुरुष से उन्नीस प्रतिशत महिलाएं थीं। तमिलनाडु में यूट्यूबर्स सावुक्कू शंकर पर गुंडा एक्ट के तहत कार्रवाई हुई है। पर्यावरण मंत्रालय ने कहा कि भारत में पंद्रह वर्षों से वन क्षेत्र में सतत वृद्धि की बात हो रही है। या आप देखिए यूएन एफ एफ का उन्नीसवां संस्करण गत छह मई से दस मई तक न्यूयॉर्क के संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय पर आयोजित किया गया था। और देखिए संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बात होती है। चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में उसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। मणिपुर में हिंसा से पहले चिन्हित किए गए थे चौबीस सौ अस्सी अवैध प्रवासी, बीरेन्द्र सिंह कह रहे हैं यहाँ के मुख्यमंत्री। मणिपुर ये आप देख लीजिए, इम्फाल इसकी राजधानी देखने को मिली। इसकी सीमा नागालैंड, असम, मिजोरम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा म्यांमार से लगती है। किससे लगती है? म्यांमार से लगती है। देखिए कोई राज्य चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार।
एन बीरेन सिंह यहाँ चीफ चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। और अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल हैं। विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है ये मणिपुर का। नए संयंत्रों पर पैंतालीस सौ करोड़ का निवेश करेगी एस्कॉर्ट। कृषि और निर्माण उपकरण बनाने वाली कंपनी है। अमेरिका को खूब बड़ा निर्यात, चीन रहा सबसे बड़ा साझेदार। पिछले पाँच वर्षों के दौरान भारत ने अमेरिका को निर्यात अड़तालीस प्रतिशत तो चीन से आयात में चालीस चवालीस प्रतिशत से ज़्यादा की बढ़ोतरी हुई। वित्त वर्ष 2023-24 के दौरान चीन के साथ द्विपक्षीय कारोबार एक सौ अठारह दशमलव चार अरब डॉलर का रहा है। अमेरिका के साथ द्विपक्षीय कारोबार बीते वर्ष के दौरान आप देखिए एक सौ अठारह दशमलव तीन अरब डॉलर रहा है। चीन से आयात में कमी होने के कारण तो रिपोर्ट में चीन से आयात में कमी होने आने के कारण भी बताए गए। इसके मुताबिक भारत ने 2023-24 में चीन से 4.2 अरब डॉलर का टेलीकॉम व मोबाइल कौन फोन आयात किया है और जो इस वर्ष में कुल इस वर्ग में कुल आयात का आप देखते हैं चवालीस प्रतिशत है। और इसी तरह भारत ने कुल कंप्यूटर व प्रौद्योगिकी आयात का सतहत्तर प्रतिशत, नवीकरणीय ऊर्जा से जुड़े उपकरणों का के आयात का छः पैंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, ईवी में बैटरी से कुल आयात का पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा चीन से मंगाया है। यानी हम आवश्यक व रणनीतिक तौर पर बेहद जरूरी सेक्टर में भी चीन से आय, आयातित उत्पादों पर काफ़ी निर्भर हैं। साफ है कि कोरोना महामारी के बाद रणनीतिक क्षेत्र में सप्लाई चेन के विस्तार करने की जो बातें हुई हैं उसका अभी ज़मीनी तौर पर असर नहीं है देखा। और केंद्र सरकार ने वर्ष 2020 के बाद से चीन पर निर्भरता कम करने के लिए कई कदम उठाए हैं, उसका असर संभवतः आने वाले दिनों में दिखेगा। और तिरासी दशमलव छः अरब डॉलर के साथ ही हुई तीसरा बड़ा साझेदार है। इकसठ दशमलव चार चवालीस अरब डॉलर पर पहुंचा रूस के साथ द्विपक्षीय व्यापार। रूस के साथ तेजी से बड़ा कारोबार। चलिए ये सब आप याद रखा करिएगा। 2025 में चौथी बड़ी आर्थिकी होगा भारत। जी ट्वेंटी में भारत के शेरपा और नीति आयोग के पूर्व सीईओ अमिताभ कांत का कह रहे हैं। देखिए नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी, योजना आयोग को भी स्थापित करके आया ना, लेकिन आप लोग बताइएगा क्या बताना है आपको कि जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई थी। मारुति को छह लाख सीएनजी कार बेचे जाने की उम्मीद है। बीते वित्त वर्ष में आप देखते हैं कि कोयला आयात आठ प्रतिशत बढ़ा। अस्सी हजार करोड़ का निवेश करेगी अदानी इंटरप्राइजेज। सरकारी कंपनियों ने किया पचास हजार करोड़ का निवेश। आसियान से कारोबार समझौते में बदलाव पर वार्ता में आई तेजी। समझौते में संशोधन कर सुझ, पर सुझाव के लिए आठ उपसमूहों का गठन। अगली बैठक जुलाई में इंडोनेशिया में होगी।
अब आप कहेंगे कि आसियान के, देखिए इस तरह के जितने भी संगठन हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा। और जो एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना आपका, उस पर हम लोग बात भी कर रहे हैं इसके बारे में, तो ज़रूर आप लोग उसमें रखिएगा क्योंकि क्वेश्चंस पूछ लेता है। South association of South East Asian Nations की बात हो रही है। इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, ये भी याद रखिएगा। जकार्ता इंडोनेशिया में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। मेंबर की बात करें तो Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam आपको देखने को मिलेंगे। दहाई अंक में वृद्धि के लिए बाजार सुधार पर ध्यान दे भारत। एशियाई विकास बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री एल्बर्ट पार्क का कहना है। और आप देखते हैं कि भारत दो दहाई अंक में विकास दर हासिल करने के लिए जमीन और जमीन और श्रम जैसे बाजार सुधारों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, एक साक्षात साक्षात्कार में उन्होंने ये कहा है। और देखिए एडीबी की बात करें अगर हम लोग, एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात कर रहा हूं मैं, तो इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 में हुई थी, ये याद रखिएगा। फिलीपींस, मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अड़सठ मेंबर हैं इसके। मुनाफा वसूली के चलते गोल्ड ईटीएफ से बारह माह बाद निकासी, तीन सौ छियानवे करोड़ रुपए निक, निकाले निवेशकों ने अप्रैल 2024 के दौरान। इकतीस हजार दो सौ चौबीस करोड़ रुपए हुआ गोल्ड ईटीएफ का एयूएम पिछले माह ये पिछले महीने गोल्ड ईटीएफ का पोर्टफोलियो में एक लाख से ज़्यादा की वृद्धि हुई है। दिसंबर 2019 के मुकाबले छः गुना बड़ा एयूएम और शीर्ष दस में से छः कंपनियों का पूंजीकरण घटा, ये भी कहा जा रहा है। ये मनोबल से चुनौतियों के विरुद्ध अभियान जारी रखें जवान, थल सेना प्रमुख कह रहे हैं। हरियाणा में रिकॉर्ड बना दसवीं का नतीजा, पचपन वर्ष में पहली बार पंचानवे दशमलव बाईस परसेंट पास हुए, अच्छी बात है। विकास की धार से टूटा नक्सलियों का कवच, निशाने पर आए लड़ाके और चाहमा में एक सौ नौ नक्सली मारे गए। विकास में तेजी लाने लाने अब नियद निल्लानार। देखिए नक्सली हमारे ही देश के लोग हैं, बस गलत रास्ता अपनाए हुए हैं। अब कहोगे कि नक्सल होता क्या, क्या है? नक्सलबाड़ी, नक्सलवाद शब्द की उत्पत्ति पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी गांव से हुई थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता चारू मजूमदार और कानू सन्याल ने उन्नीस सौ सड़सठ में सत्ता के खिलाफ एक सशक्त आंदोलन किया था। मजूमदार चीन के कम्युनिस्ट नेता माओ से तुंग के बड़े प्रशंसक थे और इसी कारण नक्सलवाद को माओवाद भी कहा जाता है।
अब आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय खबरें हैं। उस तरफ आप देखिए इजराइल हमास में चल रहा है, रूस यूक्रेन में चल ही रहा है। तो बस एक सामान्य जानकारी रखिए, इस पर कुछ अपडेट होता है तो आप लोगों को याद रखना चाहिए। तो मालदीव के रक्षा मंत्री ने कहा कि हमारे पायलट डोर्नियर उड़ाने में सक्षम नहीं है। भारत ने मालदीव को दान में दिए हैं दो हेलीकॉप्टर और डोर्नियर विमान। राष्ट्रपति मुइज्जू के कहने पर भारत लौट चुके हैं छिहत्तर भारतीय रक्षाकर्मी। ये रूसी कानून के विरोध में जॉर्जिया में प्रदर्शन। रूसी कानून के खिलाफ जॉर्जिया में राजधानी में आप देखिए तिबलिसी में रैली निकाली गई, जिसमें शामिल लाखों लोगों ने मोबाइल फोन के टॉर्च से रोशनी करके अपने एकजुटता का प्रदर्शन किया। और यह मास्को समर्थित सरकार है। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि सरकार रूस के इशारे पर एक नया कानून लाई है जो विदेशी प्रभाव को नियंत्रित करने के लिए लाया जा रहा है। यह कानून जॉर्जिया को यूरोपीय संघ में शामिल होने से रोकने के लिए है और मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यह कानून अगले सप्ताह की शुरुआत में संसद पारित हो, होने है। मलेशिया के कोटा किनाबालू पहुंचे नौसेना की युद्धपोत आईएनएस दिल्ली और शक्ति। रॉयल मलेशियन नौसेना और भारतीय उच्चायुक्त ने किया स्वागत। पवन चक्कियों से घूमती नीदरलैंड की आर्थिकी। तो आप देखिए नीदरलैंड के किडर डिजक में पवन चक्कियों के पीछे सूर्यास्त के वक्त का एक बेहद खूबसूरत आप देखते हैं कि नज़ारा। नीदरलैंड्स के दक्षिण में 18वीं शताब्दी में निर्मित पवन चक्कियां यहाँ की आर्थिक स्थिति को काफ़ी मजबूत प्रदान प्रदान करती हैं। नीदरलैंड्स में आमतौर पर दो श्रेणी की पवन चक्कियां हैं, यह जिन्हें फोल्डर कहा जाता है। इनका उपयोग भूमि पर जमा पानी के को खाली करने के लिए किया जाता है। दूसरी प्रौद्योगिकी मिले जो अनाज पिसाई, लकड़ी की कटाई और पेंट के लिए पिगमेंट बनाने और कागज उद्योग में इस्तेमाल की जाती है। अच्छी बात है, गलत क्या है इसमें। ग्रीस के पीएम क्रियाकोस अंकारा का दौरा करेंगे। कामी रीता शेरपा ने रिकॉर्ड उनतीसवीं बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है। उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार एवरेस्ट पर की थी चढ़ाई। पिछले साल एक सीजन में बार चढ़े थे। देखिए अपने सर्टिफिकेट के दिखाते एवरेस्ट मैन के नाम से प्रसिद्ध कामी रीता शेरपा, नेपाल की कामी रीता है। नेपाल में आप देखते हैं ना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है। चलिए आप लोगों से एक सवाल मेरा, एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? ये मैं हम लोग कई बार बात की है ना।
ये आप देखते हैं कि खेल का क्षेत्र है, ये भी देख लिया करिएगा। विभिन्न संयोजन आजमाने का मौका मिला सलीमा टेटे भारतीय महिला हॉकी टीम की नवनियुक्त कप्तान है ना। जिम्बाब्वे ने बांग्लादेश को क्लीन स्वीप करके रोक रोका, करने से रोका। ये आप देखिए, चयन के बाद से बेपटरी हुई अधिकतम खिलाड़ियों की फार्म गाड़ी। टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए भारतीय टीम, रोहित शर्मा कप्तान, हार्दिक उप कप्तान, यशस्वी जायसवाल, अर्शदीप सिंह पंत, ये आप देखते हैं, मोहम्मद सिराज, संजू, शिवम, ये जडेजा, ये अक्षर, कुलदीप यादव, युजवेंद्र सिंह, सब देख सकते हैं। प्रज्ञानंद ने कार्लसन को हराया, अभी भी तीसरे स्थान पर बरकरार है। दीक्षा ने पाँच पंद्रह सौ मीटर दौड़ में बनाया राष्ट्रीय रिकॉर्ड। ईशा अनीस की ओलंपिक ट्रायल में दूसरी जीत आप देखेंगे। भोजशाला की उत्तर दिशा में नई संरचना देखी, पाषाण अवशेष मिले। ये आप देखते हैं कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण कर रहा है ना मध्य प्रदेश के धार जिले में खुदाई, उसी की बात हो रही। यहाँ भी कहते हैं मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाए गए हैं। उत्तराखंड में वन्य जीवों से फसल सुरक्षा कैसे हो, सुझाव देगा पलायन आयोग। वैदिक मंत्रोच्चारण से गूंज उठा कश्मीर का क्रोपाद्री पर्वत, ये आदि शंकराचार्य जयंती। ये अयोध्या में वाल्मीकि की प्रतिमा बनाने वाले प्रभात राय नहीं रहे। यहाँ भी आप लोगों को जनरल नॉलेज की जानकारी मिल जाती है, परीक्षा के पॉइंट भी से भी पॉइंट मिल जाते हैं। थॉमसन एडिसन ने किया इलेक्ट्रिक ट्रेन का पहला ट्रायल। वैज्ञानिक थॉमस थॉमस एल्वा एडिसन ने 1880 में आज ही इलेक्ट्रिक ट्रेन का पहला ट्रायल किया था। दो डिब्बों की इस ट्रेन को लगभग आधा किलोमीटर के ट्रैक पर चलाया गया था। एडिसन के इस प्रयास को इलेक्ट्रॉनिक इंजन बनाने के लिए के पहले प्रयास में गिना जाता है। बिना ऑक्सीजन एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला बनी एलिसन। उन्नीस सौ पंचानवे में आज ही के दिन ब्रिटिश पर्वतारोही एलिसन हरग्रीव्स बिना ऑक्सीजन या शेरपा की मदद के माउंट एवरेस्ट में से के शिखर पर आप देखते हैं कि एक तरह से पर पहुंचने वाली पहली महिला बनी। उनका लक्ष्य दुनिया के तीन सबसे ऊंचे पर्वतों पर चढ़ना था। हालांकि तेरह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को के टू के से उतरते समय उनकी मौत हो गई थी।
अपनी भाव भंगिमा से लोट-पोट कर देते थे आशित सेन। हास्य अभिनेता आशित सेन का जन्म 1917 में आज ही गोरखपुर में हुआ था। करियर की शुरुआत में गोरखपुर में फोटो स्टूडियो चलाते थे। बाद में कोलकाता जाकर बिमल रॉय के सहायक बन गए। उन्नीस सौ उनसठ में सुजाता फिल्म से करियर की शुरुआत की। फिल्म 20 साल बाद गोपीचंद जासूस की भूमिका ने बतौर कॉमेडियन पहचान दिलाई। बॉम्बे टू गोवा और बालिका वधू, बजरंग बली, आनंद सहित 200 से अधिक फिल्मों में अपने हास्य अभिनय और चरित्र किरदार का लोहा मनवाया इन्होंने। ये स्पर्म व्हेल मछलियों की भाषा समझने में मिली कामयाबी। विज्ञानियों का दावा कि इस भाषा के जरिए यह आपस में संवाद स्थापित करती हैं। संवाद के विज्ञानियों को इस बात के सबूत पहले भी मिल चुके हैं कि व्हेल के बीच बाकायदा संवाद होता है, जिसे अपनी एक भाषा है। अब विज्ञानियां उस भा-, विज्ञानी उस भाषा का ककहरा सीखने की कोशिश कर रहे हैं। विज्ञानियों ने कई साल तक पूर्वी कैरिबियाई के समुद्री, समुद्र में रहने वाली स्पर्म व्हेल मछलियों के संवाद को रिकॉर्ड किया है। फिर इस विस्तृत डाटा के विश्लेषण से पता चला कि उनके बीच बातचीत की व्यवस्था बहुत परिष्कृत होती है। 60 से अधिक व्हेल मछलियों के डाटा का विश्लेषण किया जा रहा है। इंसानी भाषा से समानता शोधकर्ताओं ने उनके संवाद में वर्णों को भी पहचान की है और उन्होंने पाया कि उनके संवाद में अन्य जानवरों और यहाँ तक कि आसान इंसानी भाषा से भी समानताएं हैं। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में पीएचडी कर रही प्रत्यूषा शर्मा के अनुसार बेशक उनकी आवाज़ों को शब्द या भाषा देना सब अभी संभव नहीं, नहीं सही, लेकिन आप देखिए हम उसके उनके व्यवहार के लिहाज से उनकी आवाज़ों का अध्ययन कर रहे हैं ताकि यह समझ आ जा सके कि वे किस बारे में बात कर रहे हैं। शेवरले इम्पाला प्रदर्शन। अमेरिका के लॉस एंजल्स में पीटरसन ऑटोमोटिव संग्रहालय में नई लो राइडर प्रदर्शनी best in low low rider icons of the street and show में प्रदर्शन प्रदर्शित फाइनल स्कोर नाम की उन्नीस सौ अंठावन शेवरले इम्पाला गोल्डन कलर की यह इम्पाला कार लोगों के लिए खास आकर्षण का केंद्र बनी है हुई है। इम्पाला अपने दौर की शान और शक्ति शौकत की कार मानी जाती है। यह प्रदर्शनी अगले वर्ष अप्रैल 2025 तक चलेगी। ऑटिज्म में होने से पहले मेटाबॉलिक परिवर्तनों का पता लगाया गया। यह अनुसंधान कह रहा है बच्चों का कम नींद लेना हो सकता है खतरनाक। ऐसे बच्चों में वयस्कता में मनोवैज्ञानिक विकार होने की संभावना दोगुनी से अधिक हो पाएगी। छह महीने से सात साल की उम्र में बारह हजार चार सौ बच्चों की नींद का अवधि का किया गया विश्लेषण। नींद पूरी लीजिए। ओवरहेड या आप देखते हैं कि बिन चढ़ कर झपकी लेने लगी महिला, पचास से ज़्यादा बार देखा गया यह घटना की वीडियो। चलिए ये मूवियों से जुड़ी खबरें हैं, पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ना हो तो छोड़ सकते हैं। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। देखिए कुछ महत्वपूर्ण एडिटोरियल रहते हैं, आर्टिकल एक तरह से मिल जाते हैं एडिटोरियल की तरह, तो उन पर डिस्कस करने में आप देखिए टाइम लग जाता है, इसलिए कई बार बड़ी क्लास हो जाती है। अभी आप देखिए जो संपादकीय पार्ट वो बचा हुआ है, उसमें हम लोग अलग क्लास में बात करते हैं और जनसत्ता का भी एक दो आर्टिकल हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। ये मुझे लगता है current affairs के लिए काफ़ी है आपका, इतना अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो current affairs आपका कंप्लीट हो जाता है दो क्लासों में। धन्यवाद। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो बताइएगा जरूर, और आप लोग ईमानदारी से पढ़िए, ईमानदारी से अपनी तैयारी करिए। धन्यवाद।